Hello friends, आप सभी का स्वागत है हमारे channel Radha Rani free education पर। आज हम सब्जेक्ट साइंस की worksheet सॉल्व करने वाले हैं, worksheet नंबर थर्टी फोर। तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो है metals and non metals. So metals and non metals में हम पढ़ने वाले हैं आयनिक कंपाउंड्स। अब आयनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं? सो बेसिकली आयनिक कंपाउंड्स वो कंपाउंड्स होते हैं जो आयन द्वारा फॉर्म होते हैं, या फिर आप कहते हैं ionic compounds are compounds made up of ions. जो कंपाउंड्स आयंस से बने होते हैं उन्हें आयनिक कंपाउंड्स कहते हैं। These ions are atoms that gain or lose electrons. इसका मतलब ये आयंस क्या करते हैं, ये एटम्स होते हैं जो कि लूज करते हैं या गेन करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को। आपको पता ना इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? Then give them a net positive और नेगेटिव चार्ज। तो मतलब आयंस बेसिकली पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। ये इस पे डिपेंड करता है कि उनके ऊपर कौन सा चार्ज है। Metal tend to lose electrons, so they become cations and have a net positive charge. Non-metals tend to gain electrons, forming anion that have a net negative charge. इसका मतलब जो है कि जो कैटायन कौन से होते हैं, जो मेटल्स होते हैं वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर देते हैं। कोई भी मेटल अपना इलेक्ट्रॉन लूज क्यों करता है या गेन क्यों करता है? एक नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन पाने के लिए, ताकि वो अपने आप को स्टेबल कर सके मैक्सिमम। सो इसलिए जब मेटल्स जो होते हैं वो बेसिकली क्या करते हैं, अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज करते हैं। वहीं नॉन मेटल्स की क्या प्रॉपर्टी होती है, वो मेटल्स के जो लूज इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो अपने पास लेके अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करते हैं। सो, इसी जो फॉर्मेशन में कि इलेक्ट्रॉन्स को देना या इलेक्ट्रॉन्स को लेना, इसी बेसिस पे कैटायन और एनायन बनते हैं। तो जो लूज करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को वो कैटायन बन जाते हैं, और जो लेते हैं या गेन करते हैं उन्हें एनायन कहते हैं। Okay friends, so in other words ionic compounds are held together by ionic bond. अब जो आयनिक कंपाउंड्स होते हैं वो आयनिक बॉन्ड द्वारा जुड़े हुए होते हैं। Elements can gain or lose electrons in order to attain their nearest noble gas configuration. तो इसका मतलब क्या है, जो एलिमेंट्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स लूज और गेन करते हैं, क्यों? ताकि नियरेस्ट नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन पा सकें। ये क्या होती है? ये मतलब अपने आप को जितना स्टेबल रख सकते हैं, मतलब रिएक्ट ना करें ज़्यादा। तो formation of ions for the completion of octet helps them to gain stability. अब ये ऑक्टेट क्या होता है, आपने वैलेंसी के बारे में जाना होगा। सो, हम वैलेंसी को कैसे जज करते हैं कि अगर किसी की लास्ट जो शेल में अगर टू है तो उसकी वैलेंसी टू होती है, थ्री है तो थ्री है, फोर तो सिर्फ कार्बन की होती है, इसीलिए वो अपने साथ बहुत सारे बॉन्ड बना पाता है। उसके बाद अगर फाइव है तो उसको भी थ्री ही कंसिडर किया जाता है, फाइव नहीं लेते हम। सो, इसीलिए जो लास्ट जो मेटल्स या नॉन मेटल्स दोनों हैं अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहते हैं ताकि वो उस नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को पा सके। जैसे कि हमारे पीरियडिक टेबल में जो ग्रुप एटीन है वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन वाला है। So in a reaction between metal and non metal, metals generally lose electrons to complete their octet and non metals gain electrons to complete their octet. तो मतलब मैंने आपसे पहले ही कह चुका है कि मेटल्स जो होते हैं अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर देते हैं और नॉन मेटल्स क्या करते हैं, गेन करते हैं अपने ऑक्टेट को पूरा करने के लिए। तो metals and non metals generally react to form ionic compound. So metal and non metals both react to each other to form ionic compounds बनाने के लिए वो एक साथ रिएक्ट करते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ आयनिक कंपाउंड्स, अब हम देखने वाले हैं कि आयनिक कंपाउंड बनते कैसे हैं, फॉर्मेशन कैसे होता है इनका। तो ionic compounds are known as electrovalent compounds. ये आपको याद रखना है कि आयनिक कंपाउंड्स को इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड्स भी कहते हैं। ये बहुत बार पेपर में पूछता है, बच्चे कंफ्यूज जाते हैं, तो ये आपको याद करना है। The chemical bond formed by the transfer of electrons from one atom to another is known as ionic bond. तो आयनिक बॉन्ड आयोनिक बॉन्ड कैसे बनता है? जब इलेक्ट्रॉन्स एक से दूसरी जगह ट्रांसफर होते हैं और इससे जो बॉन्ड बनता है इसको आयनिक बॉन्ड कहते हैं। अब हम देखने वाले हैं सोडियम क्लोराइड कैसे बनता है। तो सोडियम को क्या कहते हैं? Na, okay, and chlorine को Cl। सो देखिए जो ये Na की वैलेंसी कितनी होती है? वन, एंड क्लोरीन की एक। तो ये Na क्या है, सोडियम क्या है? मेटल है, and chlorine non metal. So जो सोडियम जो सोडियम है उसके लास्ट में आप ये जो एक इलेक्ट्रॉन फ्री देख रहे हैं ना, ये क्या करता है, ये इसे ट्रांसफर कर देता है। क्यों करता है? अब देखिए इसके जो आउटर शेल में क्या कोई और इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है? नहीं ना, सिर्फ एक है। तो ये इसे देखकर अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहता है। वहीं क्लोरीन के पास देखिए, इसके पास एक दो ये एक दो तीन चार पाँच छः सात पूरे हैं, बस एक नहीं है। तो ये इससे एक इलेक्ट्रॉन लेकर अपनी ऑक्टेट को पूरा करना चाहता है। तो इन दोनों को ही एक दूसरे की ज़रूरत है, एक देना भी चाहता है और इसे एक से अपना काम भी पूरा हो रहा है। तो इसीलिए ये दोनों अपने साथ बॉन्ड बनाते हैं और बॉन्ड बनाकर क्या बनाते हैं, N A C L, जो हम नमक के रूप में खाते हैं, सोडियम क्लोराइड या फिर सॉल्ट बोल सकते हैं आप उसे। Then उसके बाद हम पढ़ रहे हैं फॉर्मेशन ऑफ मैग्नीशियम क्लोराइड। अब मैग्नीशियम क्लोराइड कैसे होता है, देखिए मैग्नीशियम के जो लास्ट शेल में है वो दो इलेक्ट्रॉन्स फ्री होते हैं। वहीं क्लोरीन को जैसे हमने यहाँ देखा उसे एक एक चाहिए होता है। तो जो मैग्नीशियम, एक मैग्नीशियम ओके, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, तो एक मैग्नीशियम दो क्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाता है ताकि वो अपने ऑक्टेट को पूरा कर सके। इस तरह वो क्या बनाता है, मैग्नीशियम क्लोराइड। सो अब देखते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस के ऊपर ध्यान देते हैं। तो what are anions and cations. तो बेसिकली हम मैं यहाँ पे आंसर मार्क करता हूँ, ये है यहाँ पर the chemical formed, ये यहाँ पर है, यस हाँ। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन नंबर एक है, आप मैं इसे एक मिनट, यस Yes, so आपका क्वेश्चन नंबर वन यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से metal metal tend to lose electrons so that they become cation and have net positive charge. Non-metals tend to gain electrons forming anions that have net negative charge. तो यहाँ तक आपका आंसर है। Then second question, how are ionic bond are formed? तो आयनिक बॉन्ड कैसे फॉर्म होते हैं, मैंने आपसे पहले कहा है। The ionic compound are known as covalent. The chemical bond, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है आपका। So the chemical bond formed by the transfer of electrons from one atom to another is known as ionic bond. Okay, so यहाँ पे क्वेश्चन सेकंड भी एंड होता है। Then third question is why atoms tend to gain or lose electron. So ये इसका आंसर भी हमारे पास है, so, ये रहा। तो एलिमेंट्स, यहाँ पे आपका थर्ड क्वेश्चन है। हम्म ये रहा आपका थर्ड क्वेश्चन, यहाँ से स्टार्ट है। Elements can gain or lose electrons in order to attain nearest noble gas configuration. Okay, so ये थर्ड था आपका। And fourth question, justify the statement, is calcium oxide an ionic compound? Calcium oxide एक आयनिक कंपाउंड है या नहीं है? तो यस, कैल्शियम ऑक्साइड एक आयनिक कंपाउंड है। ये क्यों है, आपको ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके आंसर मिल जाएंगे, तो आप वहां से इसको ले सकते हैं। Explain the formation of sodium chloride with the transfer of electrons. तो यहाँ पे ये दिया हुआ है, या तो आप इस इमेज को बना दें, ये फिफ्थ आंसर है आपका, सॉरी ये फिफ्थ आंसर है, आप ये डायग्राम बना के एक्सप्लेन कर सकते हैं, नहीं तो हमने आपको आंसर जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.